नमस्कार, NEWS@9 प्रोग्राम में आपका स्वागत है। मैं हूं Amrit Upadhyay. आइए जल्दी से देखें आज के हेडलाइंस। हाल ही में इजराइल ने समुद्री व्यापार के लिए एक वैकल्पिक रास्ते की की घोषणा। नए रास्ते में गुजरात का मुंद्रा पोर्ट भी शामिल। हौतियों के हमलों के कारण इजराइल को तलाश थी एक नए विकल्प की। केंद्र सरकार ने FDI नीति में संशोधन को दी मंजूरी। अब अंतरिक्ष क्षेत्र में 100% विदेशी निवेश तक की मिलेगी अनुमति। मेक इन इंडिया और आत्मनिर्भर भारत पहल को मिलेगा बल। और गन्ना किसानों को लेकर एक बड़ी खबर, सरकार ने गन्ने के FRP में 8% की वृद्धि का लिया निर्णय। इस फैसले से 5 करोड़ से अधिक गन्ना किसानों को मिलेगा फायदा। आइए खबरों की शुरुआत करें। एक कहावत है, लड़ाई किसी और की, फायदा किसी और का। आपने रियल लाइफ में ऐसे बहुत से एग्जाम्पल देखे होंगे जब किन्हीं दो के बीच की लड़ाई में मलाई किसी और को खाने को मिल जाती है। अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में भी ऐसा अक्सर होते रहता है। इसका ताज़ा उदाहरण है हमारी ये खबर। लेकिन आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आपके प्यार से ही हम और भी बेहतर कंटेंट लाने के लिए प्रोत्साहित होते हैं। तो आइए शुरुआत की जाए। अगर आप इंटरनेशनल रिलेशंस में दिलचस्पी रखते हैं तो आपने पिछले कुछ महीनों में यमन के हौतियों के बारे में हर जगह सुना होगा। यह ईरान द्वारा समर्थित एक मिलिटेंट ग्रुप है जिसने इजराइल के साथ साथ अमेरिका, ब्रिटेन और देशों की नाक में धनिया बो दिया है, मतलब परेशान करके रख दिया है। आपको याद होगा कि पिछले साल अक्टूबर में इजराइल हमास युद्ध की शुरुआत हुई। युद्ध जैसे ही आगे बढ़ता गया, हमास की हालत टाइट होने लगी और हमास और फिलिस्तीनियों के प्रति समर्थन दिखाने के लिए यमन के हौतियों ने अपनी कमर कस ली और ये लाल सागर मार्ग में इजराइल या इजराइल से रिलेटेड कमर्शियल शिपिंग जहाजों को निशाना बनाने लगे। ये ग्रुप लाल सागर का लाल बदमाश बना हुआ बैठा है और लाल सागर में इजराइल से जुड़े जहाजों पर हमले करके पूरी दुनिया की एक महत्वपूर्ण सप्लाई चेन को तोड़कर रख दिया है। जाहिर है कि इन हमलों से पूरी दुनिया में वैश्विक समुद्री वाणिज्य के भविष्य को लेकर चिंताएं बढ़ गई हैं। आप खुद ही सोचिए कि लाल सागर समुद्री मार्ग वैश्विक कंटेनर यातायात का 30% और वैश्विक व्यापार का 12% है। अगर इस रूट में अड़चने आएंगी तो जाहिर है कि समुद्री व्यापार पर निर्भर देश और कंपनियों की सांसें फूल जाएंगी और दिल घुटनों में आ जाएगा। भारत के संदर्भ में बात करें तो यूरोप के साथ भारत का लगभग 80% व्यापार इसी मार्ग से होकर गुजरता है।
अब जहाज करें तो करें क्या? हमलों से बचने के लिए लगभग 95% कमर्शियल शिपिंग जहाजों ने रास्ता बदल लिया। इन जहाजों को पूर्व से पश्चिम तक पहुंचने के लिए अफ्रीका के आसपास लंबा रास्ता चुनना पड़ता है या स्वेज नहर के माध्यम से सुरक्षित मार्ग सुनिश्चित करने के लिए पास के बंदरगाहों पर इंतजार करना पड़ता है। फिलहाल ये जहाज साउथ अफ्रीका के केप ऑफ गुड होप के आसपास से एक बड़ा सा चक्कर लगाकर यूरोप पहुंच रहे हैं। रास्ता बदलने से 4000 से 6000 समुद्री मील की दूरी बढ़ गई है और 14 से 20 दिन का समय अब ज्यादा लग रहा है। इसके और भी गंभीर परिणाम आ रहे हैं, जैसे माल ढुलाई की परिवहन लागत बढ़ गई, जहाजों का बीमा प्रीमियम बढ़ गया और समय भी बढ़ गया। इन बढ़ी हुई शिपिंग लागत से कुल मिलाकर आयातित वस्तुओं की लागत में काफी वृद्धि हो सकती है और खामियाजा भुगतना पड़ता है हम और आप जैसे मासूम लोगों को। लेकिन युद्ध के कारण इजराइल के सामने सबसे बड़ी चुनौती ये थी कि इजराइल में सामान कैसे लाया जाए, क्योंकि इजराइल एक तटीय राज्य है और अधिकांश सामान समुद्र के रास्ते ही आते हैं। लेकिन समस्याओं के साथ एक खास बात यह होती है कि हर समस्या के साथ समाधान भी साथ-साथ ही आता है। बस समस्या का समाधान ढूंढना पड़ता है, चाहे पर्सनल लाइफ हो या फिर प्रोफेशनल। इसी समाधान की तलाश में निकली इजरायली परिवहन मंत्री मिरी रेगेव ने हाल ही में समुद्री व्यापार के लिए एक वैकल्पिक रास्ते की घोषणा की है। अब भारत के लिए ये खबर इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाती है क्योंकि इस वैकल्पिक मार्ग में गुजरात का मुंद्रा पोर्ट भी शामिल है। चलिए समझते हैं कि ये नया मार्ग कैसा रहने वाला है। इस नए रास्ते के तहत भेजा जाने वाला माल मुंद्रा पोर्ट से संयुक्त अरब अमीरात के बंदरगाहों जैसे दुबई के जेबेल अली बंदरगाह तक समुद्र के रास्ते जाता है और फिर जमीन के रास्ते सऊदी अरब और जॉर्डन से होते हुए इजराइल तक जाता है। मतलब रास्ते में जल भी शामिल है और थल भी। इसमें भूमि परिवहन का एक बड़ा हिस्सा ट्रकों पर किया जाएगा। इजरायली और अरब मीडिया की रिपोर्टों के अनुसार इन ट्रकों का संचालन दो शिपिंग कंपनियों, इजराइल की ट्रकनेट और यूएई की प्योर ट्रांस द्वारा किया जाएगा। इस नए रास्ते से इजराइल के लिए यात्रा के समय और लागत में काफी कमी आएगी और यह सऊदी अरब और जॉर्डन के लिए राजस्व उत्पन्न भी करेगा। हाँ, लेकिन इस रूट की लिमिटेशन ये है कि ट्रक एक जहाज की तुलना में बहुत कम माल ले जा सकते हैं और इस कारण व्यापार थोड़ा सीमित तो जरूर होगा। लेकिन कहावत है ना कि something is better than nothing. लेकिन यहां आप ये मत समझिएगा कि इस भूमि मार्ग के बारे में अचानक से सोचा गया है, बल्कि पिछले कुछ समय से इस पर काम ऑलरेडी चल रहा था। आपको याद दिला दें, भूमि गलियारा पहली बार 2020 में अब्राहम समझौते के समय प्रस्तावित किया गया था। इसका मकसद इजराइल और कुछ अरब राज्यों के बीच संबंधों को सामान्य बनाना था। जाते जाते एक और इंपॉर्टेंट बात ये बात है कि इसी तरह का मार्ग भारत मध्य पूर्व यूरोप आर्थिक गलियारा आईमेक में भी इस्तेमाल किया जा सकता है। इस महत्वाकांक्षी परियोजना का लक्ष्य भारत को मध्य पूर्व के रास्ते यूरोप से जोड़ना है, लेकिन इसका अंतिम स्वरूप अभी तय नहीं हुआ है और गाजा युद्ध के कारण इसकी प्रगति में बाधा उत्पन्न हो गई है।
अब जरा इमेजिन कीजिए कि एलॉन मस्क की स्पेसएक्स ने भारत के श्रीनाथ रविचंद्रन की अग्निकुल प्राइवेट स्पेस कंपनी के साथ हाथ मिला लिया है। दोनों कंपनियों की मैन पावर, स्किल्स, टेक्नोलॉजी और पैसा अगर साथ में मिल गए तो एक अलग ही सिनेरियो देखने को मिलेगा। नए इनोवेशन, नए मिशन और नई सफलताएं देखने को मिलेंगी। ये तो सिर्फ एक ही उदाहरण है। अब जल्द ही पूरी दुनिया की स्पेस एजेंसियां भारतीय स्पेस एजेंसियों के साथ मिलकर काम करने वाली हैं। सवाल है कि ऐसा क्यों होने वाला है। हाल ही में भारतीय अंतरिक्ष क्षेत्र के लिए एक बड़ी खबर आई है। दरअसल केंद्र सरकार ने fdi नीति में संशोधन को मंजूरी दे दी है। इस कदम से अब अंतरिक्ष क्षेत्र में 100% विदेशी निवेश तक की अनुमति मिल जाएगी। आपको बता दें, fdi नीति में संशोधन के चलते अब दुनिया भर के निवेशक अंतरिक्ष क्षेत्र में भारतीय कंपनियों में निवेश करने के लिए खींचे चले आएंगे। फिलहाल मौजूदा fdi नीति के हिसाब से उपग्रहों की स्थापना और संचालन में केवल सरकारी अनुमोदन मार्ग के माध्यम से fdi की अनुमति है। लेकिन अब भारतीय अंतरिक्ष नीति 2023 के तहत केंद्रीय मंत्रिमंडल ने विभिन्न उपक्षेत्रों या गतिविधियों के लिए fdi सीमाओं को काफी उदार कर दिया है और अंतरिक्ष क्षेत्र पर fdi नीति को आसान बना दिया है। इससे एक फायदा यह भी होगा कि भारतीय कंपनियां सरकार की मेक इन इंडिया, एमआईआई और आत्मनिर्भर भारत पहल को प्रोत्साहित करते हुए देश के भीतर ही अपनी विनिर्माण फैसिलिटी स्थापित कर सकेंगी। आगे बढ़ने से पहले कुछ पेचीदा टेक्निकल टर्म्स को समझ लेते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले समझिए कि fdI क्या होता है। देखिए, किसी एक देश के व्यक्ति या कंपनी द्वारा किसी दूसरे देश में व्यावसायिक गतिविधियों में किए गए निवेश को प्रत्यक्ष विदेशी निवेश कहते हैं। इसके तहत निवेश की मात्रा कंपनी की कुल हिस्सेदारी में 10% से अधिक होती है। ध्यान दीजिए कि यह विदेशी पोर्टफोलियो निवेश से अलग है। विदेशी पोर्टफोलियो निवेश में विदेशी इकाई केवल किसी कंपनी के इक्विटी शेयर खरीदती है, लेकिन fdI केवल फंड का ट्रांसफर नहीं होता। fdI से प्रौद्योगिकी, ज्ञान, कौशल और विशेषज्ञता भी ट्रांसफर होती है। fdI में विदेशी इकाई का कंपनी के दिन प्रतिदिन के संचालन में दखल होता है। देखिए, fdI के तहत विभिन्न प्रकार की गतिविधियां शामिल होती हैं, जैसे किसी दूसरे देश में एक सहायक कंपनी की स्थापना करना, किसी मौजूदा विदेशी कंपनी का विलय अथवा अधिग्रहण करना और किसी विदेशी कंपनी के साथ संयुक्त उद्यम साझेदारी करना। आइए अब इसे एक एग्जाम्पल से समझ लेते हैं। जैसे बीमा सेक्टर में HDFC Ergo कंपनी बीमा प्रोवाइड कराती है। इसमें अर्गो जर्मनी की बीमा कंपनी है और इसने HDFC इंश्योरेंस कंपनी में उनचास परसेंट की हिस्सेदारी खरीदी है। इस प्रकार यह fdi का एक क्लासिक एग्जाम्पल है। आपको बता दें, fDI किसी देश के आर्थिक विकास के लिए एक महत्वपूर्ण गैर ऋण मौद्रिक स्रोत है। अब यह भी समझिए कि fDI आता कैसे है। इसका पूरा एक सिस्टम बना हुआ है। भारत में मुख्यतः ऐसे दो तरीके हैं जिनके माध्यम से fDI भारत में आता है। पहला है स्वचालित या फिर ऑटोमेटेड मार्ग। इसमें विदेशी इकाई को सरकार या आरबीआई की पूर्व मंजूरी की आवश्यकता नहीं होती। इसके उदाहरण हैं चिकित्सा उपकरण, थर्मल पावर, बीमा, रेलवे का बुनियादी ढांचा, बंदरगाह और शिपिंग इत्यादि में fDI।
दूसरा रूट है सरकारी रूट। सरकारी मार्ग के चलते विदेशी इकाई को अनिवार्य रूप से सरकार की मंजूरी लेनी होगी। इसे विदेशी निवेश सुविधा पोर्टल के माध्यम से आवेदन दाखिल करना चाहिए, जो एकल खिड़की निकासी की सुविधा प्रदान करता है। इसके बाद यह आवेदन संबंधित मंत्रालय या विभाग को भेज दिया जाता है, जो DPIIT के साथ परामर्श के बाद आवेदन को मंजूरी या फिर अस्वीकार कर देता है। इसके उदाहरण हैं प्रसारण सामग्री सेवाएं, बैंकिंग और सार्वजनिक क्षेत्र, प्रिंट मीडिया, मल्टी ब्रांड, खुदरा व्यापार इत्यादि। ध्यान रखिए कि ऑटोमेटिक रूट की तरह सरकारी मार्ग भी, सरकारी रूट भी 100% FDI की अनुमति देता है। इसके अलावा कुछ सेक्टर ऐसे भी हैं जहां किसी भी तरह का FDI पूरी तरह से प्रतिबंधित है, जैसे परमाणु ऊर्जा उत्पादन, लॉटरी, कोई भी जुआ या सट्टेबाजी का व्यवसाय, आवास और रियल एस्टेट, सिगार, सिगरेट या कोई भी संबंधित तंबाकू उद्योग आदि। अब चलते हैं वापस अपनी खबर पर। अब सरकार ने उपग्रह उपक्षेत्र को फॉरेन इन्वेस्टमेंट के लिए तीन अलग-अलग कैटेगरीज में बांटा है, जैसे उपग्रह विनिर्माण और संचालन, सैटेलाइट डेटा उत्पाद और ग्राउंड सेगमेंट और उपयोगकर्ता सेगमेंट में स्वचालित मार्ग के तहत 74% तक FDI हो सकता है। लेकिन 74% से अधिक इन्वेस्टमेंट के लिए सरकार की मंजूरी लेनी पड़ेगी। ऐसे ही लॉन्च वाहन और संबंधित सिस्टम या सब सिस्टम अंतरिक्ष यान को लॉन्च करने और प्राप्त करने के लिए स्पेस पोर्ट के निर्माण से रिलेटेड सेगमेंट के लिए स्वचालित मार्ग के तहत 49% तक FDI हो सकेगी। लेकिन 49% से ज्यादा के लिए क्या करना होगा? सरकारी मंजूरी लेनी पड़ेगी। और अंत में उपग्रहों, ग्राउंड सेगमेंट और उपयोगकर्ता सेगमेंट के लिए घटकों और प्रणालियों या उप प्रणालियों के निर्माण के लिए स्वचालित मार्ग के तहत 100% तक FDI का प्रावधान किया गया है। चलिए बढ़ें आगे। हाल ही में गन्ना किसानों को लेकर एक बड़ी खबर आई। दरअसल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में हुई आर्थिक मामलों की कैबिनेट समिति की बैठक में गन्ने के उचित और लाभकारी मूल्य यानी FRP में 8% की वृद्धि का निर्णय लिया गया। लोकसभा चुनावों के पहले लिए गए इस डिसीजन को राजनीतिक विशेषज्ञ सरकार का एक मास्टर स्ट्रोक कह रहे हैं। ये डिसीजन अप्रत्याशित भी है क्योंकि सामान्यतः सरकार द्वारा जून में FRP की घोषणा की जाती है। इसका कारण यह है कि चीनी सीजन की शुरुआत अक्टूबर से होती है, जैसे पिछले साल 28 जून 2023 को गन्ने की FRP में वृद्धि को मंजूरी दी गई थी। आपको बता दें, कैबिनेट समिति द्वारा दी गई मंजूरी के चलते चीनी मिलें गन्ने की FRP के 10.25% की रिकवरी पर रुपए प्रति क्विंटल की दर से भुगतान करेंगी। वहीं रिकवरी में प्रत्येक 0.1 परसेंट की वृद्धि के साथ किसानों को तीन रुपये बत्तीस पैसे की अतिरिक्त कीमत मिलेगी, जबकि वसूली में 0.1 परसेंट की कमी पर समान राशि की कटौती की जाएगी। हालांकि गन्ने का न्यूनतम मूल्य तीन सौ पंद्रह रुपये दस पैसे प्रति क्विंटल है, जो साढ़े नौ प्रतिशत की रिकवरी पर है। भले ही चीनी की रिकवरी कम हो, किसानों को तीन सौ पंद्रह रुपये दस पैसे प्रति क्विंटल की दर से एफआरपी का आश्वासन दिया जाता है। इसको आप छोटी मोटी बात मत समझिए, ये गन्ने की ऐतिहासिक मूल्य वृद्धि है जो चालू सीजन 2023-24 के लिए गन्ने की एफआरपी से लगभग आठ परसेंट अधिक है। सरकार के अनुसार संशोधित एफआरपी 1 अक्टूबर 2024 से लागू होगी। इसके साथ ही सरकार ने यह दावा किया है कि गन्ने की लागत से 107 परसेंट अधिक एफआरपी के कारण गन्ना किसानों की समृद्धि सुनिश्चित होगी। आपको जानकर हैरानी होगी कि भारत पहले से ही दुनिया में गन्ने की सबसे ज्यादा कीमत चुका रहा है और इसके बावजूद सरकार भारत के घरेलू उपभोक्ताओं को दुनिया की सबसे सस्ती चीनी सुनिश्चित कर रही है। इसके साथ ही आपको ये जानकर खुशी भी होगी कि केंद्र सरकार के इस फैसले से पांच करोड़ से अधिक गन्ना किसानों यानी परिवार के सदस्यों सहित और चीनी क्षेत्र से जुड़े लाखों लोगों को फायदा होने वाला है। इस कदम को सरकार के किसानों की आय दोगुनी करने की गारंटी के रूप में समझा जा रहा है। आपको पता ही है कि पंजाब हरियाणा में किसान फसलों के न्यूनतम समर्थन मूल्य की कानूनी गारंटी की मांग को लेकर पिछले दस दिन से प्रदर्शन कर रहे हैं और किसानों तथा सरकार के बीच चार दौर की बातचीत हो चुकी है। आखिरी दौर की बातचीत में सरकार ने अगले पांच साल के लिए केवल पांच फसलों को कानूनी गारंटी देने का प्रस्ताव किसानों के सामने रखा था, जिसे किसानों ने ठुकरा दिया। इसके बाद से अनुमान लगाया जा रहा है कि सरकार और किसानों के बीच टकराव बढ़ सकता है। माना जा रहा है कि इसी दबाव में सरकार ने वक्त से पहले एफआरपी की घोषणा कर दी है। खैर, कारण चाहे जो भी हो, सरकार के इस कदम से एक बात तो तय है कि गन्ना किसानों के चेहरे पर खुशी नजर आएगी। चलिए अब जरा कुछ और खबरों पर गौर कर लिया जाए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पश्चिम बंगाल के बरासत में एक रैली को संबोधित करेंगे और sandeshkhali में उत्पीड़ित महिलाओं से मिलेंगे। The National Commission for Scheduled Tribes NCST की टीम भी sandeshkhali जा रही है। ऐसी और भी कई खबरें आ रही हैं जिसमें बार-बार sandeshkhali का जिक्र हो रहा है, तो बिना देरी किए आइए समझते हैं sandeshkhali चर्चा में क्यों है और मामला है क्या। पहले sandeshkhali को समझते हैं। sandeshkhali पश्चिम बंगाल के नॉर्थ 24 परगना, उत्तर 24 परगना जिले के सुंदरबन डेल्टा में एक छोटा सा द्वीप है। sandeshkhali सुंदरबन डेल्टा के सैकड़ों द्वीपों में से एक है, जहां गंगा मेघना ब्रह्मपुत्र नदी प्रणाली बंगाल की खाड़ी में गिरती है। यह द्वीप मछली पालन के लिए आदर्श है। 2011 की जनगणना में sandeshkhali वन ब्लॉक में लगभग उनचास परसेंट हिंदू, तीस परसेंट मुस्लिम और पंद्रह परसेंट ईसाई दर्ज किए गए।
गैर मुस्लिम आबादी का लगभग 30 परसेंट अनुसूचित जाति यानी एससी और 26 परसेंट अनुसूचित जनजाति थे। sandeshkhali द्वीप में अधिकतर अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के किसान और मछुआरे रहते हैं। sandeshkhali एक समय तेभागा आंदोलन जो कि 1946-47 के बीच चला, इसका गढ़ भी रहा है, जहां किसानों ने कृषि उत्पादन में बड़े हिस्से के लिए आंदोलन किया था। बाद में sandeshkhali 2010 के दशक तक सीपीआईएम का गढ़ था। 2011 में वामपंथियों की हार के बाद यहां चीजें बदल गईं। 2016 तक टीएमसी इस क्षेत्र में प्रमुख ताकत बन चुकी थी। खासतौर पर sandeshkhali की मुस्लिम आबादी टीएमसी का एक प्रमुख वोट बैंक थी। यहीं एंट्री होती है sandeshkhali मामले के मुख्य किरदार की, नाम है शेख शाहजहां। शेख शाहजहां 2013 में पार्टी में शामिल हुए थे। सत्ता दल के संरक्षण में इसने किसानों की जमीनों को हड़पना शुरू किया। sandeshkhali के लोगों का दावा है कि शाहजहां शेख और उसके साथियों ने sandeshkhali में हजारों एकड़ जमीन पर कब्जा कर लिया है और वहां वे मछली पालन करते हैं। जिन लोगों ने भी विरोध किया उन्हें कथित तौर पर निशाना बना दिया जाता था। शाहजहां और उसके गुंडों का आतंक इतना था कि पुलिस भी इनके इलाके में नहीं घुसती थी। इस मामले की शुरुआत हुई थी ईडी की छापेमारी से। दरअसल 5 जनवरी को ईडी यानी प्रवर्तन निदेशालय की एक टीम sandeshkhali एक गई थी शेख शाहजहां के घर पर छापा मारने के लिए। शेख शाहजहां पर राज्य की सार्वजनिक वितरण प्रणाली में घोटाले का आरोप लगा था। इसी के जांच के संबंध में ईडी पहुंची sandeshkhali. फिर आगे शाहजहां के समर्थकों ने ईडी टीम पर हमला कर तीन अधिकारियों को घायल कर दिया और शाहजहां वहां से फरार हो गया। शाहजहां पर यौन शोषण और जमीन कब्जा करने के भी कई आरोप लगे हैं। लोगों में शाहजहां के खिलाफ असंतोष बढ़ता जा रहा था। विरोध में इलाके में आगजनी हुई, धारा 144 लगाई गई और राज्यपाल ने राष्ट्रपति शासन तक लगाने की सिफारिश कर दी। सीपीआईएम के दिग्गज नेता वृंदा करात ने भी दौरा किया और कहा कि स्थानीय टीएमसी नेता sandeshkhali में आतंक का शासन चला रहे हैं। हालांकि मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने 15 फरवरी को राज्य विधानसभा को बताया कि भाजपा ने sandeshkhali में हिंसा को भड़काने के लिए लोगों को ले आई थी और भाजपा और आदिवासी एसटी बनाम अल्पसंख्यकों मुस्लिम की लड़ाई गढ़ी गई थी। कुल मिलाकर संक्षेप में sandeshkhali की कहानी यही है। कमेंट करके बताइए इस बारे में आपकी क्या राय है। आइए अब जल्दी से देखें आज के रैपिड न्यूज में क्या है खास। भारत के राष्ट्रपति ने हाल ही में बहु अरब डॉलर की निर्माण परियोजना के लिए निर्धारित निकोबार द्वीप समूह का दौरा किया। इसके बाद स्वदेशी शॉम्पेन जनजाति फिर से चर्चा में आ गई। दरअसल विशेषज्ञों ने चेतावनी दी है कि इन विकास परियोजनाओं से शॉम्पेन जनजाति का अस्तित्व खतरे में पड़ सकता है। शॉम्पेन पृथ्वी पर सबसे अलग थलग जनजातियों में से एक है। वे घने उष्णकटिबंधीय वर्षावन में रहते हैं और विशेष रूप से कमजोर जनजातीय समूहों में से एक हैं। शॉम्पेन लोगों की एक अनोखी भाषा है जिसे दुनिया की सबसे प्राचीन और जटिल जनजातीय भाषाओं में से एक माना जाता है। शॉम्पेन की सटीक जनसंख्या अभी तक ज्ञात नहीं है। एक अनुमान के अनुसार 200 से 400 के बीच ये संख्या बताई जाती है।
हाल ही में तमिलनाडु सरकार ने राज्य में कॉटन कैंडी की बिक्री और उत्पादन पर प्रतिबंध लगा दिया। दरअसल इसके पीछे कारण रोडामाइन बी रसायन का उपयोग बताया जा रहा है। आपको बता दें कि रोडामाइन बी एक सिंथेटिक डाई है जो आमतौर पर कपड़ा, कागज, चमड़ा और पेंट उद्योग में एक रंग एजेंट के रूप में उपयोग किया जाने वाला रसायन है। यह लाल और गुलाबी रंग प्राप्त करने में मदद करता है। इसका इस्तेमाल कॉटन कैंडी में ही नहीं बल्कि मिठाई, लाल मिर्च, मिर्च पाउडर, करी पाउडर, सॉस के साथ कई दूसरे मसालों में भी किया जाता है। हाल ही में भारतीय company Tata advanced systems limited यानी टीएएसएल ने भारत का और अपना पहला स्वदेशी जासूसी उपग्रह विकसित किया। इस उपग्रह को अप्रैल में स्पेस एक्स रॉकेट द्वारा लॉन्च किया जाएगा। इसका उपयोग सशस्त्र बलों द्वारा गुप्त जानकारी प्राप्त करने के लिए किया जाएगा। दरअसल पहले भारतीय सशस्त्र बल सहयोग और सटीक जानकारी के लिए विदेशी विक्रेताओं पर निर्भर थे। स्वदेशी जासूसी उपग्रह इस निर्भरता को समाप्त करेगा और संप्रभुता और सुरक्षा सुनिश्चित करेगा। इस उपग्रह की बेंगलुरु स्थित ग्राउंड कंट्रोल सेंटर के माध्यम से लगातार निर्देशित और निगरानी की जाएगी। केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख में दुनिया की सबसे ऊंची जमी हुई झील पेंगोंग पर मैराथन का आयोजन किया गया। यह इस मैराथन का दूसरा संस्करण था। इसे पेंगोंग फ्रोजन लेक मैराथन भी कहा जाता है। इस मैराथन को थिएस्ट्रन टाइटल दिया गया। इसका मतलब है कि यह जमी हुई झील पर आखिरी दौड़ हो सकती है। आपको बता दें कि यह कार्यक्रम केंद्र के वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम के हिस्से के रूप में आयोजित किया गया है, जिसमें सात देशों के 120 धावकों ने हिस्सा लिया। इसे आयोजित करने के पीछे उद्देश्य हिमालय के पिघलते ग्लेशियरों की ओर ध्यान आकर्षित करना है। हाल ही में डब्ल्यू एच ओ यानी विश्व स्वास्थ्य संगठन ने डिजिटल स्वास्थ्य पर वैश्विक पहल जी I D H को लॉन्च किया। इस पहल पर भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता में सहमति बनी थी। डिजिटल स्वास्थ्य पर वैश्विक पहल एक डब्ल्यू एच ओ प्रबंधित नेटवर्क है, जिसे सभी जी ट्वेंटी देशों, आमंत्रित देशों और अंतर्राष्ट्रीय संगठनों द्वारा सर्वसम्मति से अपनाया गया था। यह पहल चार मुख्य घटकों वाले नेटवर्कों का एक नेटवर्क होगी, जिसमें country needs tracker, country resource portal, transformational tool box और ज्ञान का आदान प्रदान करना शामिल है। यह पहल देश की क्षमता को बढ़ावा देने और डिजिटल स्वास्थ्य में अंतर्राष्ट्रीय सहयोग को मजबूत करने के लिए व्यापक वैश्विक पारिस्थितिकी तंत्र प्रदान करेगी। आइए अब जल्दी से देखें आज के बुलेटिन पर आधारित क्या प्रश्न बन सकते हैं। पहला सवाल है, भारत के पहले स्वदेशी जासूसी उपग्रह के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इसे भारतीय company Tata advanced systems limited यानी टीएएसएल द्वारा डेवलप किया गया है। इस उपग्रह को अप्रैल में स्पेसएक्स रॉकेट द्वारा लॉन्च किया जाएगा। कथनों में सही कौन सा है बताना है आपको, केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, कोई भी कथन सही नहीं है। अगला प्रश्न है, हाल ही में चर्चा में आई शॉम्पेन जनजाति भारत के किस स्थान से रिलेटेड है? झारखंड, मध्य प्रदेश, तेलंगाना या फिर अंडमान और निकोबार।
आइए देखें पिछले बुलेटिन में मैंने आपसे क्या सवाल पूछे थे, उनके सही जवाब क्या है। पहला सवाल था, हाल ही में चर्चा में आए माल्टा गणराज्य के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। माल्टा अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन में शामिल होने वाला 119वां देश बन गया है। माल्टा काला सागर में स्थित एक द्वीप देश है। ऊपर दिए गए से कथनों में से बताना था कौन सा सही है। केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों कोई भी सही नहीं है। सही जवाब है ऑप्शन ए। अगला प्रश्न था, अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन की स्थापना कब हुई थी? 21वें कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज के दौरान यानी कॉप 21 के दौरान, कॉप 22 के दौरान, कॉप 23 के दौरान या फिर कॉप 24 के दौरान। और सही जवाब है इसका ऑप्शन ए। चलिए तो आज इस बुलेटिन में इतना ही। कल रात 9 बजे आपसे फिर से मुलाकात होगी। ख्याल रखिए अपना, ठीक से पढ़ाई कीजिए, इस बुलेटिन को लाइक कर दीजिए। अगर आप इस बुलेटिन की पीडीएफ हासिल करना चाहते हैं, Amrit Upadhyay 007 Telegram channel पर इसकी पीडीएफ रोजाना अपलोड होती है। और आज पूछे गए सवालों का जवाब भी कमेंट बॉक्स में देना है। नमस्कार।